जय हिंद दोस्तों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए आज आपका Practice Set नंबर 9 चलेगा, जिसमें साथियों हम लोग GK GS से लगभग 45 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि साथियों आपके बिहार पुलिस एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो साथियों आप सभी पूरा टेस्ट को ध्यान से लगाइए और आज के इस 45 क्वेश्चन में आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं आपको सेशन के लास्ट में कमेंट करके बताना है। तो चलिए फ्रेंड्स, रात के 8 बज चुके हैं, फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हड़प्पा संस्कृति निम्नलिखित में से किसके समकालीन थी? सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए और साथियों आंसर करने के लिए आप लोगों को नीचे लाइव चैट का ऑप्शन मिल रहा होगा, इसलिए प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 के लिए आंसर क्या होगा, हड़प्पा संस्कृति निम्नलिखित में से किसके समकालीन थी? तो याद रखिएगा कांस्य युगीन। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि हड़प्पा की जो लिपि थी किस प्रकार की थी? तो याद रखना है भाव चित्रात्मक। किस प्रकार की लिपि थी? तो हड़प्पा सभ्यता की लिपि थी भाव चित्रात्मक। यहाँ पे लिख देते हैं भाव चित्रात्मक। हड़प्पा सभ्यता को सिंधु सभ्यता भी कहा जाता है और यह एक शहरी सभ्यता थी। और देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है तो ये वीडियो आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिल जाएगा। उस चैनल का नाम है दिवाकर स्टडी आईक्यू। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ इस वीडियो का, आप लोग जाकर देख लीजिए। एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये करंट अफेयर्स का। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म का महत्वपूर्ण सिद्धांत है? चलिए बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है। इनमें से कौन जैन धर्म का महत्वपूर्ण सिद्धांत है? तो साथियों यहाँ पर इसका सही जवाब है बी ऑप्शन स्यादवाद। स्यादवाद को हम अनेकांतवाद के नाम से भी जानते हैं और ये जैन धर्म का क्या है, महत्वपूर्ण सिद्धांत है। जैन धर्म की स्थापना किसने किया था? यानी जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिसमें से पहले तीर्थंकर का नाम ऋषभदेव है, जिन्होंने जैन धर्म की स्थापना की थी। महात्मा बुद्ध द्वारा प्रतिपादित मध्यम मार्ग में कर्म के कितने सिद्धांत समाविष्ट थे? चलिए क्वेश्चन नंबर 3 के लिए आंसर बताइए। और देखिए अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप लोग तुरंत कमेंट करके बता सकते हैं।
तो महात्मा बुद्ध द्वारा प्रतिपादित माध्यम मार्ग में कर्म के टोटल 10 सिद्धांत समाविष्ट है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, 10 याद रखिएगा। महात्मा बुद्ध की बात करें तो जैन धर्म के संस्थापक है। इनका जन्म कब हुआ था पूछा जाता है, तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर? तो कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी में हुआ था। इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और माता का नाम पूछे तो महामाया। ये क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए याद रखिएगा, माता का नाम महामाया। पत्नी का नाम भी पूछा जाए तो यशोधरा, पुत्र का नाम पूछे राहुल। पर्वत शिलाओं को काटकर मंदिर निर्माण की सर्वश्रेष्ठ कला का विकास किसने किया था? चलिए आंसर कीजिए फटाफट से। पर्वत शिलाओं को काटकर मंदिर निर्माण की जो सर्वश्रेष्ठ कला है इसका विकास किसने किया था? तो राष्ट्रकूटों ने। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है, राष्ट्रकूटों ने। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने किया था? दंती दुर्ग ने। और राष्ट्रकूट शासकों की राजधानी कहाँ पर थी? तो मान्यखेत। यहाँ पे लिख देते हैं मान्यखेत राष्ट्रकूट शासकों की राजधानी थी। यहाँ पे देखिए चोल की बात करें तो चोल राजवंश की स्थापना किसने किया था? विजयालय ने। और इसकी राजधानी कहाँ पर थी? तंजौर। कहाँ पर? तंजौर या फिर तंजावुर। पाल की बात करें तो पाल राजवंश की स्थापना गोपाल ने किया था। दिल्ली सल्तनत पर कुल कितने वंशों ने शासन किया था? चलिए और साथियों अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत पर टोटल 5 वंशों ने शासन किया था, जिसमें से पहला वंश का नाम है गुलाम वंश या फिर दास वंश, और दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश है लोधी वंश। विस्तारित मिशन इंद्रधनुष का संबंध निम्न में से किससे है? और साथियों आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए, अब से आपका रेगुलर क्लास होगा। तो विस्तारित मिशन इंद्रधनुष का संबंध निम्न में से किससे है? तो ये घातक बीमारियों की रोकथाम हेतु टीकाकरण से है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। इंद्रधनुष मिशन की शुरुआत कब होती है? 25 दिसंबर 2014 से। निम्नलिखित में से वायुमंडल की किस पेटी को घोड़े के अक्षांश के नाम से जाना जाता है? चलिए आंसर कीजिए सात के लिए। वायुमंडल की किस पेटी को घोड़े के अक्षांश के नाम से जाना जाता है?
तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? सही जवाब है उपोष्ण उष्ण वायुदाब की पेटी। उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी को घोड़े की अक्षांश भी कहा जाता है। समुद्र की गर्म धाराएं, सभी ऑप्शन को पढ़िए। तो देखिए समुद्र की गर्म धाराएं जो है ध्रुवों की ओर जाती है। देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, ध्रुवों की ओर जाती है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। विश्व मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? चलिए क्वेश्चन नंबर नौ के लिए आंसर बताइए। विश्व मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? यह क्वेश्चन सीएसबीसी द्वारा पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो साथियों विश्व मानवाधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। किस तिथि को? 10 दिसंबर को। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, 10 दिसंबर को। चलिए आगे बढ़ते हैं और 20 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो मानव एकता दिवस 20 दिसंबर को मनाया जाता है। पोंगल क्या है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आंसर कीजिए। और देखिए इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? फसलों का त्यौहार। पोंगल क्या है? तो ये एक प्रकार का फसलों का त्यौहार है जो कि तमिलनाडु का ये मुख्य त्यौहार है। एक पूछा जाता है ओनम। ओनम ये किस राज्य का फेस्टिवल है? तो ये केरल राज्य का है ओनम, और पोंगल है तमिलनाडु राज्य का। सूर्य की सबसे अधिक तिरछी किरणें कहाँ पर पड़ती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, सूर्य की सबसे अधिक तिरछी किरणें ये कहाँ पर पड़ती है? तो ध्रुवों पर। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, ध्रुवों पर। कहाँ पर पड़ती है? तो ध्रुवों पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तर भारत में चक्रवातीय वर्षा किस मौसम में होती है? चलिए बारह के लिए आंसर बताइए। उत्तर भारत में चक्रवातीय वर्षा किस मौसम में होती है? सही जवाब है जाड़े के मौसम में। यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। संप्रभुता का मूल शब्द क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए आंसर कीजिए। संप्रभुता का मूल शब्द क्या है? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा संप्रभुता का मूल शब्द है सुपर एनस, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। सुपर एनस शब्द का अर्थ होता है सर्वोच्च सत्ता। क्या होता है? सर्वोच्च सत्ता। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, किसका होता है?
चलिए चौदह के लिए आंसर बताइए, एक सामान्य शुष्क सेल में किसका विद्युत अपघट्य होता है? सही आंसर है अमोनियम क्लोराइड का। अमोनियम क्लोराइड जिसका फॉर्मूला होता है N H four C L, ये अमोनियम क्लोराइड है। वायु एक क्या है? तो साथियों वायु वायु क्या है? तो वायु एक प्रकार का समांगी मिश्रण है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी Bihar Police में पूछा हुआ क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए। वायु क्या है? तो एक प्रकार का समांगी मिश्रण है। विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा असत्य है? देखिए विरंजक चूर्ण जो है जल में अधिक विलय होता है, बिल्कुल सही है। हल्के पीले रंग का चूर्ण है, ये गलत है। विरंजक चूर्ण का रंग हल्का पीला नहीं सफ़ेद होता है, यहाँ पर बी ऑप्शन ही असत्य है। और विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला होता है C A O C L two, ये विरंजक चूर्ण का फॉर्मूला है। मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? सही जवाब है गंध से पहचानते हैं। और इनकी भाषा पूछे मधुमक्खी की भाषा तो क्या है? तो नृत्य यानी कि नृत्य इनकी भाषा है। मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है? एपीकल्चर। इसके बारे में हमने आपको बताया था एपीकल्चर, ये मधुमक्खी पालन है। और वर्मी कल्चर पूछे तो वर्मी कल्चर के अंतर्गत केचुआ पालन होता है। एक पूछा जाता है सेरीकल्चर जो कि रेशम पालन से संबंधित है। शहद का प्रमुख घटक क्या है? आप लोग कमेंट करके बताइए। पीसी कल्चर ये क्या है, इसके अंतर्गत क्या होता है पीसी कल्चर के अंतर्गत? तो शहद का प्रमुख घटक क्या है? याद रखिएगा फ्रक्टोज। क्या है? फ्रक्टोज। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है फ्रक्टोज। ग्लूकोज का फॉर्मूला पूछे तो C six H twelve O six ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है। वृक्षों से पुराने पत्ते का गिरना क्या दर्शाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए क्लोरोफिल में मैग्नीशियम की कमी। वृक्षों से पुराने पत्ते का गिरना दर्शाता है कि क्लोरोफिल में मैग्नीशियम की कमी है। क्लोरोफिल के कारण ही पत्ते का रंग क्या होता है? हरा होता है। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर सर्वप्रथम किस जीव का उद्गम हुआ, सॉरी उद्गम हुआ है?
चलिए अच्छा क्वेश्चन है, आंसर बताइए। पृथ्वी पर सर्वप्रथम किस जीव की उत्पत्ति हुई है? तो याद रखिएगा जलीय जीव की उत्पत्ति हुई है। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? देखिए इस क्वेश्चन में अक्सर बच्चे गलत कर देते हैं। यहाँ पर देखिए इसको याद कर लीजिए, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या होगा? तो कुछ बच्चे यहाँ पे जड़ बताते हैं, जड़ नहीं होगा, यहाँ पर आंसर होगा पुष्प। इसलिए आपको जड़ आंसर नहीं करना है, आंसर क्या होगा? पुष्प होगा, क्योंकि परागण जो है ये पुष्प में ही होता है। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, यानी कि डॉल्फिन जो है ये किसके अंतर्गत आएगा? मत्स्य में, यानी एक, एक मछली है, उभयचर है, सरीसृप है या फिर स्तनी है। उभयचर का मतलब होता है जो जल और थल दोनों में रह सकता है, जैसे कि मेंढक। आपने देखा होगा मेंढक जमीन में भी रहता है, जमीन पर और जल के अंदर भी। तो मेंढक क्या है? उभयचर है। तो डॉल्फिन किसके अंतर्गत आएगा? तो ये एक प्रकार का स्तनी है। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है, स्तनी। याद रखिएगा। कछुआ पूछा जाता है किसके अंतर्गत आएगा? कछुआ। तो कछुआ, मगरमच्छ, ये दोनों जो है सरीसृप के अंतर्गत आता है। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए अनिवार्य कच्ची सामग्री क्या है? तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए अनिवार्य कच्ची सामग्री ये सभी है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड है, जल एवं सूर्य प्रकाश है, क्लोरोफिल है। निम्नलिखित में से कौन सा वसा पाचक एंजाइम है? सही जवाब है लाइपेज। निम्न में कौन राज्य का अनिवार्य अंग नहीं है? चलिए 25 के लिए आंसर बताइए, इनमें से कौन राज्य का अनिवार्य अंग नहीं है? सही जवाब है प्रजातंत्र। प्रजातंत्र राज्य का अनिवार्य अंग नहीं है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। देखिए चार सॉरी राज्य के जो है चार अनिवार्य अंग है, कौन कौन से होते हैं एक बार नोट कर लीजिए। देखिए एक हो गया जनसंख्या, निश्चित भूभाग यानी भूमि, संप्रभुता और सरकार, ये राज्य के प्रमुख चार अंग है। तो प्रजातंत्र इसमें नहीं आता है। भारत का प्रधानमंत्री क्या होता है? चलिए आंसर बताइए, सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, सिंपल क्वेश्चन है। भारत का प्रधानमंत्री चयनित होता है, नियुक्त होता है, मनोनीत होता है या फिर निर्वाचित होता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अब देखिए राष्ट्रपति हर किसी को प्रधानमंत्री नहीं बना सकता है, लोकसभा में जिनका बहुमत अधिक होता है उन्हीं को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बनाता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, नियुक्त होता है।
भारत में किस वर्ष लेखांकन को लेखा परीक्षण से पृथक किया गया था? सही आंसर है 1976 में। भारत में वर्ष 1976 में लेखांकन को लेखा परीक्षण से पृथक किया गया था। अश्रु गैस क्या है? साथियों अश्रु गैस क्या है? एक प्रकार का क्लोरीन है। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? सही जवाब है आइसोप्रीन। प्राकृतिक रबर जो है आइसोप्रीन का बहुलक है। सत्रह सौ नवासी की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित की गई? क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है, स्टार मार्क कर लीजिए। सत्रह सौ नवासी में क्या हुआ था? तो फ्रांस की क्रांति, और इसके बाद फ्रांस में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित की गई? तो याद रखिएगा संवैधानिक राजतंत्र शासन व्यवस्था स्थापित की गई। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। जिस समय फ्रांस की क्रांति हुई थी उस समय फ्रांस का शासक कौन था? तो याद रखिएगा लुई सोलहवां। कौन था? लुई सोलहवां। जुते हुए खेत का प्रमाण किस हड़प्पाई स्थल से मिला है? सही आंसर है कालीबंगन से मिला है। कहाँ से मिला है? कालीबंगन से। और कालीबंगन किस राज्य में है? तो ये राजस्थान राज्य में है। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। भारत में हरित क्रांति किस दशक में हुई थी? तो प्यारे साथियों भारत में हरित क्रांति 1960 के दशक में हुई थी। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। हरित क्रांति की शुरुआत जो है ये उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ में माना जाता है। और भारत में हरित क्रांति का जनक कौन है? M S Swaminathan. Bharat में कुल्लू घाटी निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? चलिए तैंतीस के लिए आंसर बताइए। भारत में जो कुल्लू घाटी है, कहाँ पर है कुल्लू घाटी? तो हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है कुल्लू घाटी। और ये किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा सेब की खेती के लिए प्रसिद्ध है कुल्लू घाटी। निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसकी स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान नहीं किया गया था?
तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बोकारो। बोकारो इस्पात संयंत्र की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान नहीं किया गया था। इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ चौंसठ में किया गया था। किस देश के सहयोग से? तो रूस देश के सहयोग से किया गया था। बाकी भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला इन सभी संयंत्रों की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान हुआ था। भिलाई इस्पात संयंत्र की बात करें तो ये भी रूस के सहयोग से हुआ था। दुर्गापुर की बात करें तो ब्रिटेन के सहयोग से और राउरकेला जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। निम्नलिखित में से बिजली का नवीकरणीय संसाधन कौन सा है? और देखिए अभी तक आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है सेशन को लाइक करते चलिए। तो बिजली का नवीकरणीय संसाधन क्या है? पानी। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है, पानी। ब्रोमीन होती है। तो साथियों ब्रोमीन जो है लाल द्रव होती है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, लाल द्रव। और ब्रोमीन जो है एक प्रकार का क्या है? अधातु है। क्या है? अधातु। ब्रोमीन जो है हैलोजन समूह का तत्व है। निम्न में से किस राज्य की सरकार ने इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना शुरू की है? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? राजस्थान। याद रखिएगा राजस्थान राज्य की सरकार ने इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना शुरू की है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन कौन करता है? सही आंसर है बी ऑप्शन, महासभा तथा सुरक्षा परिषद संयुक्त रूप से। ये क्या पूछा गया है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन महासभा तथा सुरक्षा परिषद संयुक्त रूप से करता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय पूछे कहाँ पर है? हेग में है। हेग कहाँ पर है? तो नीदरलैंड में है। और इस न्यायालय में न्यायाधीशों की टोटल संख्या पंद्रह है। पीताम्बर निम्न में से किस समास का उदाहरण है? तो साथियों पीताम्बर की बात करें तो किस समास का यहाँ पे उदाहरण हो जाएगा? तो पीताम्बर का होता है पीला है अंबर जिनका, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका कर्मधारय समास। मानव शरीर की धीमी वृद्धि निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण होती है?
चलिए चालीस के लिए आंसर बताइए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? मानव शरीर की धीमी वृद्धि निम्नलिखित में से किसके कारण? तो याद रखिएगा प्रोटीन की कमी के कारण। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे शरीर में रक्त का दाब होता है। तो देखिए हमारे शरीर में रक्त का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। मनुष्य का रक्त दाब किस मीटर, किस यंत्र से मापा जाता है? तो स्फिग्मोमैनोमीटर से। निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति से सर्वाधिक लाभ पाता है? सही आंसर है ऋणी। याद रखिएगा ऋणी जो है मुद्रास्फीति में सबसे अधिक लाभ पाता है। मानव शरीर में विटामिन ए कहाँ पर संचित रहता है? तो साथियों मानव शरीर में विटामिन ए जो है ये संचित कहाँ पर रहता है? तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? यकृत में। कहाँ पर? यकृत में संचित रहता है। ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। और यकृत ग्रंथि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। किस ग्रह का रंग लाल दिखाई देता है? चलिए आज के सेट में चवालीस क्वेश्चन ही है। आंसर बताइए किस ग्रह का रंग लाल दिखाई पड़ता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है मंगल ग्रह का। और मंगल ग्रह पर लौह ऑक्साइड की अधिकता के कारण ही इसका रंग लाल प्रतीत होता है। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अब आप लोग फटाफट से कमेंट करके बता दीजिए आपने आज के इस चवालीस में कितने क्वेश्चन के सही सही आंसर दिए हैं।